नमस्कार दोस्तों, तो आप सबके लिए मैं लेकर आया हूँ आज Ovary Culture का नोट्स। तो देखते हैं सिनॉप्सिस इसका। पहला पॉइंट है इंट्रोडक्शन, दूसरा पॉइंट है टेक्निक ऑफ Ovary Culture, तीसरा पॉइंट है यूज़ ऑफ Ovary Culture, चौथा पॉइंट है सिग्निफिकेंस, पांचवा पॉइंट है कंक्लूजन और छठवां पॉइंट है रेफरेंस बुक। आइए तो पहला पॉइंट देखते हैं इंट्रोडक्शन। नियंत्रित अजन्मीकृत प्रायोगिक वातावरण में पोषक माध्यम न्यूट्रिशन मीडिया पर पृथक्कृत किए गए अंडाशय ओवरी या अंडाशयों का संवर्धन culture अगर फल फ्रूट के निर्माण हेतु किया जाता है तो उसे अंडाशय संवर्धन या Ovary Culture कहते हैं। दूसरा पॉइंट देखते हैं टेक्निक ऑफ Ovary Culture. अंडाशय प्रवर्तन के लिए पूर्व परागित या अपरागित अंडाशय को लिया जाता है। सर्वप्रथम पुष्पों को लेकर टीपॉल पाँच परसेंट में दस मिनट तक डुबाने के पश्चात धो लेते हैं। तत्पश्चात लेमिनर एयर फ्लो से गुजारकर इन्हें पाँच प्रतिशत सोडियम हाइपोक्लोराइड पाँच से सात मिनट द्वारा सतही बंधीकृत सरफेस स्टेरिलाइजेशन कर लिया जाता है। उपयुक्त पोषक माध्यम अगर युक्त पर अंडाशय ओवरी को निकालकर संरोपित इनोक्यूलेट कर देते हैं। अंडाशय संवर्धन माध्यम को 25 डिग्री सेल्सियस तापमान पर ऊष्मायन हेतु स्वचालित शेकिंग इनक्यूबेटर में डाल देते हैं तथा 2000 लक्स प्रकाशोपचार भी देते हैं। संवर्धन माध्यम पर अंततः संरोपित अंडाशय पूर्ण विकसित फल में परिवर्तित हो जाती है। तीसरा पॉइंट देखते हैं यूजेस ऑफ Ovary Culture. अंडाशय संवर्धन Ovary Culture का उपयोग टमाटर, तंबाकू, चांदनी, एनिथम, लाइनेरिया माइक्रोकेना आदि में फल तथा जीवनक्षम बीज विकसित किए गए हैं। चौथा पॉइंट देखते हैं सिग्निफिकेंस ऑफ Ovary Culture. पहला, अंडाशय संवर्धन द्वारा फ्रूट एवं एम्ब्रियो के विकास की प्रारंभिक अवस्थाओं को समझा जा सकता है। दूसरा, पादप हार्मोन का फल के विकास में योगदान का सटीक अध्ययन संभव होता है। तीसरा, पुष्पों के विभिन्न अंगों का फल के विकास पर क्या प्रभाव होता है, इसका अध्ययन आसानी से किया जा सकता है। चौथा, परागकण पोलन ग्रेन एवं निषेचन फर्टिलाइजेशन के कारण अंडाशय ओवरी के फल में परिणत होने की अवस्थाओं के परिणाम का आकलन किया जा सकता है। पांचवा पॉइंट देखते हैं कंक्लूजन। Ovary Culture का स्टडी करने से हमें यह ज्ञात होता है कि अंडाशय संवर्धन द्वारा फल एवं भ्रूण के विकास की प्रारंभिक अवस्थाओं को समझा जा सकता है और पुष्पों के विभिन्न अंगों का फल के विकास पर क्या प्रभाव होता है, इसका अध्ययन आसानी से किया जा सकता है। मैं आशा करता हूँ कि यह नोट्स आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। इसी तरह के नोट्स और वीडियो पाने के लिए आप सभी इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।